Students, welcome back to our YouTube channel JK toppers academy. यहाँ पर एक लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पर वेट कर रहे थे जो कि जीएनएम एएनएम के फॉर्म यहाँ पर कब ऑनलाइन होंगे, ठीक है। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रख लीजिएगा ताकि इसी तरह की अपडेट्स जो है वो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल सके। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ये फॉर्म जो है JKBOPEE की तरफ से आए हैं यहाँ पर, ठीक है। सो ये ऑनलाइन फॉर्म जो एडमिशन जो बच्चे लेना चाहते हैं जीएनएम में, एएनएम में, जीएनएम में तो ट्वेल्थ पास यहाँ पर क्वालिफिकेशन होती है। अगर आपने ट्वेल्थ पास की है तो अगर आप जीएनएम करना चाहते हो तो उसके बाद ये फॉर्म आपको बोपी की तरफ से अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप एएनएम करना चाहते हो तो आपको टेंथ पास होनी चाहिए, तो उसके बाद जो है ये फॉर्म यहाँ पर होता है। उसके बाद आपकी यहाँ पर काउंसलिंग होती है। काउंसलिंग यानी कि एग्ज़ाम नहीं, वहाँ पर डॉक्यूमेंट एक तरह का दिया जाता है। जहाँ पर आपको गवर्नमेंट सीट चाहिए होगी वहाँ पर अगर अवेलेबल होगी तो आपको मिल जाएगी, अदरवाइज़ गवर्नमेंट सीट नहीं होगी तो आपको प्राइवेट सीट भी यहाँ पर मिल जाएगी। मतलब ये आपको फॉर्म आपने अगर भरा है तो आपको ये कंफर्म है कि सीट गवर्नमेंट या प्राइवेट आपको मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। सबसे पहले ये फॉर्म जो है बाईस चार से, ठीक है, बाईस अप्रैल से ऑनलाइन हो जाएंगे और छः मई को मिडनाइट में यानी कि बारह बजे जो है इसको लास्ट डेट हो जाएगी, ठीक है। और इसकी फ़ी जो है वो थाउजेंड रुपीज़ इसको फ़ीस है हर एक कैटेगरी को, कोई कैटेगरी वालों को जो है माफ़ नहीं है फ़ीस, हर एक कैटेगरी को आपको फ़ीस देनी है, ठीक है। और इसमें अगर आपका एग्ज़ाम होगा तो भी यहाँ पर बताएंगे, लेकिन इन्होंने यहाँ पर कहा गया है कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट रखा गया है, ठीक है। इस बार इन्होंने टेस्ट रखा है, पिछली बार इसमें एग्ज़ाम नहीं थे। अभी तक जो एग्ज़ाम थोड़ी देर जो थोड़े पहले जो फॉर्म लगे थे बोपी के जीएनएम एएनएम के, उसमें सिर्फ काउंसलिंग होती थी। मे बी इन्होंने लास्ट ईयर भी इन्होंने कहा था कि एग्ज़ाम होगा, बट उसके बाद एग्ज़ाम कैंसिल करके इन्होंने काउंसलिंग रखी थी। हो सकता है कि इस साल जो है, अभी तो इन्होंने बताया है कि आपका सीईटी टेस्ट होगा, अगर होगा तो भी ठीक है, अगर नहीं होगा तो काउंसलिंग आपके यहाँ पर होगी, ठीक है। ये ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर निकल चुके हैं। ऑनलाइन फॉर्म के लिए आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए, डोमिसाइल, ठीक है, जे एन के यू टी का, टेंथ ट्वेल्थ का मार्क्स कार्ड होना चाहिए और डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो कि टेंथ के मार्क्स कार्ड पे होती है, टेंथ का मार्क्स कार्ड समझ लो।
अगर कैटेगरी सर्टिफिकेट है तो वो, अगर और कोई डॉक्यूमेंट है तो वो भी चाहिए, ठीक ठीक है। जीएनएम कोर्स अगर आप स्टूडेंट्स करना चाहते हैं तो सतारह साल आपकी एज होनी चाहिए, सतारह साल से पैंतीस एज तक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ट्वेल्थ पास आपकी होनी चाहिए, फोर्टी परसेंट आपको मार्क्स उसमें होने चाहिए ओपन मेरिट को, ठीक है। एएनएम वालों को यहाँ पर इन्होंने कहा है पास ट्वेल्थ विद इंग्लिश, ठीक है। एएनएम वालों को भी यहाँ पर बोला है कि ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, वोकेशनल एएनएम रखा गया है कोर्स, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पर <clears throat> बात करते हैं एएनएम टेंथ जो की है, जैसे कि आपने आर्ट्स में की है या साइंस में, किसी में भी की है, तो आप जो है एएनएम अगर करना चाहो तो एएनएम भी कर सकते हो। सेम डॉक्यूमेंट्स वही लगेंगे। फिर आपका साइट पर जो है नोटिफिकेशन आएगा, रोल नंबर, एडमिट कार्ड जो भी आएगा, और अगर जहाँ एग्ज़ाम होगा तो भी आपको वहाँ पर पूरा वेन्यू वो दे देंगे, ठीक है। फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर आपको हमने अपनी सिचुएशन बताई थी कि यहाँ पर जो है हम पूरी फैमिली जो है एक्सीडेंट हुआ, तो उसकी वजह से जो वीडियो है वो अपलोड नहीं कर पाए थे कुछ दिन, बट अब से जो है कंटिन्यू करेंगे क्योंकि थोड़ा थोड़ा जो है हमें रिकवर हो हुआ है। सो आई होप कि हम आपको जो है फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे सकें। Thank you so much, bye bye, take care.